आज हम आप लोगों को Bollywood के उन सितारों के बारे में बताने जा रहे हैं जो कि अपनी आखिरी फिल्म नहीं देख पाए। ये सभी अभिनेता पूरे Bollywood में मशहूर थे। आज भी Bollywood इन सभी अभिनेताओं को याद करता है। जब कोई इस दुनिया को छोड़ कर जाता है तो हम सभी को दुख होता है। और ये तो Bollywood के वो सितारे हैं जिन्हें आज भी याद करके हमारी आंखें नम हो जाती हैं। राजेश खन्ना, आप सभी ने राजेश खन्ना का तो नाम सुना ही होगा। राजेश खन्ना Bollywood के ओरिजिनल एक्टर और फर्स्ट सुपरस्टार का दर्जा हासिल कर चुके हैं। दो हज़ार चौदह में फिल्म रियासत रिलीज़ की गई थी, जिसे देखना राजेश खन्ना के नसीब में नहीं था। Shammi kapoor, जो कि Bollywood के लीजेंड एक्टर और अपने ज़माने के सुपरस्टार रहे हैं। Shammi kapoor की आखिरी फिल्म रॉकस्टार थी। ये फिल्म Shammi kapoor साहब की मौत के तीन महीने बाद रिलीज़ हुई थी। Amrish puri, हम सभी ने Amrish puri का नाम सुना है। आज भी Amrish puri की कोई फिल्म देखते हैं तो कभी ऐसा नहीं लगता कि ये हमारे बीच में अब नहीं रहे। Amrish puri अपने आप में एक बहुत बड़े कलाकार थे। Amrish puri को इंडिया के सबसे सफल विलेन के रूप में जाना जाता है। Amrish puri की आखिरी फिल्म कच्ची सड़क थी, जो कि उनके जाने के बाद रिलीज़ की गई थी।